एक सुहावने दिन साथ ताल की यात्रा कर घूमाने का प्लान बना आप भी चलिए साथ ताल के दिल्चस्प सफर में पॉपकोईन ट्रिप के सान मिलेंगे राहा में कुछ खुबसूरत मोड और दिखेंगे कुछ अत्यांतर रमणी इत्रिश्य हलवानी से काटगोदाम भीमताल से होते वे साथ ताल की दूरी 49 किलोमेटर और ननीताल से साथ ताल 23 किलोमेटर दूर है और दिल्ली से साथ ताल की दूरी 310 किलोमेटर है जो लगभग 9 घंटे का ड्राइब है ट्रेन द्वारा दिल्ली से काटगुदामें स्टेशन के लिए राद भर की यात्रा कर पहुँचा जा सकता है काटगुदाम से टैक्सी लेकर एक घंटे में साथ ताल पहुँच सकते हैं आज अच्छी धूबखी लिए और रास्ते में कुछ ज़्यादा ट्रेफिक नहीं है वैसे दिन प्रते दिन परेटन और साड़क परिभन विक्सित होने के साथ उत्राखन की साड़कों पर उसी अंदुपात में ट्रेफिक बढ़ता जा रहा है यहारोड परवती छेत्रों को जोड़ने के लिए एक मुख्य साड़क है जो कुमाओं के मैदानी भाग से परवती जनपतों जैसे अलमोडा, बागेश्वर, पिथारागर, सहित गड़वाल को भी जोड़ती है साथ ताल के लिए महरागाउं से बाई और धलान की और जाती साड़क से पहुँचा जा सकता है इस स्थान का नाम साथ ताल इसले पड़ा कि यहां कभी छोटे बड़े साथ ताल हुआ करते थे कुस ताल यहां साड़क से गुजरते वे दिखाई देते हैं, जंगल और पहाड़ियों से घिरे और कुस ताल अब अस्तित्व में नहीं है इन तालों के नाम स्क्रीन में देखिये जा सकते हैं धलान से नीचे उतरते हुए कुछ खुबसूरत मोड मारगे घने व्रक्षों और सुन्दर नजारों से घिरे हैं यह रास्ते और यहां से दिखते नजारे, यहां से गुजरते लोगों को सम्मुहित करते हुए चित्ता करशक दिर्श, यही तो है वो जिसके लिए दुनिया भर से सैलानी यहां आते है इन कुछ घुमादार मोडों से होते हुए सुन्दर बांच के व्रक्षों से घिरे साथ ताल के किनारे चलने के बाद कुछ देर तक ताल के साथ लगी रोड से आगे बढ़ पहुँचे साथ ताल यहां साथ ताल में वहानों के लिए पार्किंग की जड़ा बोड में है साथ ताल के बारे में कुछ इन्फरमेशन यहां की सीडिनुमा बाजार में कुछ भोजनाले हैं जिनके सामने यहां बैठने और ताल का अन्द लेने के लिए जग़ जग़ बैंच लगी हैं यहां के रेस्टोरेंस में उत्राखंड के स्थानी पॉस्टिक भोजन का अनंद लिया जा सकता है और इन सीडियों से होते वे नीचे ताल तक पहुँचा जा सकता है साथ ताल, राम ताल और सीटा ताल से मिलकर बना है एक और के हिस्से को राम ताल कहते हैं और दूसरे हिस्से को सीटा ताल बना जाता है कि राम ताल के एक किनारे पर ही लगावा ताल लक्षमर ताल है यह सब अप साथ ताल का हिस्सा है ताल के एक किनारे से दूसरे किनारे को जोड़ने के लिए है ब्रिज रामसेटू इस से ताल के दूसरी और जाकर थोड़ा उंचाई से भी ताल के कुछ मनोहरी द्रिश्चे देखे जा सकते हैं ताल में बोटिंग परेटों के मज़े सबसे पसंदिद एक्टिविटी है अलग-अलग आकार की बोट में नौकायन करते से लाने ताल के चारों और अच्छी ग्रीनरी है उंचे पेड़, प्रकरती, सांती और अपनों के साथ ऐसी जगा समय भल ही न ठहरे लेकिन खुद को थोड़ा और यंग होता महसूस तो किया ही जा सकता है नौकायन के अतिरिक्त कईयन ने गतिविधियों का भी परेटकानन्द लेते साथ ताल में होने वाली कुछ अक्टिविटीज की जानकारी स्क्रीन में देख सकते हैं उली कोडि़ जायन वाली का झाल के आया है यह ताल के किनारे बथकों का समो सामानित है इनका जीवन 2-12 वर्स तक होता है वैसे तो बथक सांतिप्री होती है यह यहां आने वाले सैलानियों के सांथ भी घुल मिल जाती है पर जब इन्हें लगता है कि इनके छेत्रे में कोई अतिकर्मन कर रहा है तो यह आत्रमक हो सकती है ताल के किनारे और आसपास घूमते वे सुरम्यता को निहारते वे बट्स और नेचर के सांथ घूमे यहां बड्ड वाचिंग के लिए सबसे अच्छा समय अक्टूबर से जून का है वैसे वर्स वर्स आता लाया जा सकता है ननी ताल की ही तेरा यहां के अपेक शक्रत थंडे मौसम के कारण गर्मियों के समय यहां अधिक वेस सीजन मिलता है यहां विविद प्रजातियों के पक्षियों को देख बड्ड वोटोग्राफर्स और बड्ड वाचर्स की आँखों में चमक और दिल में उमंग बढ़ जाती है यहां कई वन्य प्राणियों का भी आवास है साथ ताल में सैकणो परजातियों के पक्षियों के साथ सैकणो पुस्प, व्रिक्ष और औसधियों की परजातियां देखी जा सकती है स्वच्छवातावरण, घने व्रिक्ष, जगा-जगा ताल, प्रकृति को फलने पूलने के लिए और क्या चाहिए यहां ताल में एक बोर्ट में बैठी किंग फिशर को मसलियों की सिकार करते वे कैप्चर करने का मौका मिला सही समय के इंतजार करने के बाद किंग फिशर ने तेजी से पानी में डाइब मारी और उतनी ही तेजी से वापस रही किंग फिसर के पारे में एक विचित तत्य है कि जादतर किंग फिसर जब सिकार करना सीखते हैं तो पानी में अपनी पहली ही डाइब में डूब जाते हैं और जो सर्वाइब कर पाती हैं वो ऐसे ही दिखाई देती है साथ ताल में बोटिंग के साथ यहां आसपास ट्रेकिंग किया सकती है नेचर वॉक किया जा सकता है बे हाइकिंग कर सकते है यहां ठहरने के लिए कुछ कैम साइट्स और रिजॉर्ड्स हैं सभी नेचर से खिरे जो इंटरनेट पर सर्च किये जा सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि हम अपने वीडियोज में होटल्स की जानकारी भी दें तो इसके लिए कमेंट बॉक्स में अपने सुझाओ दें साथ ताल के आपास के प्रसिद दर्शनी स्थल हैं भीमताल, भावाली, नौकुच्याताल, ननीताल, मुक्तेशपर, रामगर्ड और कैंची मंदिर इन सब इस्थान दूबर बने वीडियोज भी आप पॉपकॉर्ण ट्रिप चैनल में देख सकते हैं साथ ताल बहुत बड़ा नहीं है, यहां की बाजार में कुछ गिनी चुने, फूड इस्टॉल और रेस्टॉरेंस हैं लेकिन अगर आप यहां गूमना चाहें तो समीपुर्थी वन्चेत्र में गूम सकते साथ ताल के किनारे सेर करते हैं बथखों का समू यहां रुखने का विचार उनके लिए अच्छा है जो प्रकरते के साथ करीब से रहना चाहते हैं इंटरनेट, मोबाइल, कनेक्टिविटी और आधुनिक सुईधाओं के बिना बेसिक लाइफ को जीना चाहते हैं वो यहां कुछ दिन रहकर दुनिया भी ठहराओं में आत्मिक बदलाओं प्राप्ट कर सकते हैं साथ ताल में एक पूरा दिन बिता, तस्वीरों और वीडियो क्लिप्स को मेमोरी कार्ड में और अनुभूतियों को मेमोरी का हिस्सा बना, हम वापस लौट चले इस सफर में साथ चलने के लिए पॉपकॉन ट्रिप की ओर से आप सब का अभार वीडियो के बारे में अपने विचार कमेंट बॉक्स में दीजिएगा फिर एक नई वीडियो में, किसी और मंजिल के साथ मिलते हैं, धन्यवाद